नमस्कार दर्शकों, मैं हूं आपके साथ स्वर्णिम कसाना और आप देख रहे हैं Z10 News. आज एक बार फिर हम पेश हैं गुजरात की कुछ खास सुर्खियों के साथ। तो चलिए नजर डालते हैं। सबसे पहले डिसा में एसओजी ने ड्रग्स तस्कर को पकड़ा, करीब एक लाख रुपए की ड्रग्स बरामद। एसओजी टीम ने डिसा के रामनगर में एक मकान किराए पर रखकर ड्रग का व्यापार कर रहे तस्कर को पकड़ा और उसके पास से करीब एक लाख रुपए की ड्रग्स जब्त की और पुलिस ने आगे की जांच। डिसा शहर में लंबे समय से मादक पदार्थों की तस्करी की कई शिकायतें मिल रही थी, जिसके बाद पुलिस ने निजी तौर पर जांच भी शुरू की। इसी बीच एसओजी टीम को डिसा के रामनगर इलाके से हेराफेरी की सूचना मिली। ऐसे में जब पुलिस ने अचानक रामनगर इलाके में एक घर की जांच की तो एक युवक को भारी मात्रा में नशीली दवाओं के साथ पकड़ा गया। युवक से पूछताछ करने पर उसने बताया कि वे सुई गांव के कुंभरखा गांव का विपुल गंगाराम वनोद है। तो पुलिस ने उसके पास से करीब 18 ग्राम ड्रग्स जब्त किए। साथ ही उसके पास से तीन मोबाइल फोन समेत कुल करीब एक लाख रुपए जब्त किए गए। पुलिस ने युवक को हिरासत में लेते हुए मादक पदार्थ तस्करी के नेटवर्क को पकड़ने के लिए आगे की जांच शुरू कर दी है। गौरतलब है कि जहां डिसा में नशीली दवाओं की तस्करी बढ़ रही है, वहीं लोग ऐसे तत्वों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग कर रहे हैं जो युवाओं को ड्रग्स में लिप्त कर बर्बाद कर देते हैं। हरीश ठक्कर की डिसा बनासकांठा से रिपोर्ट। दूसरी खबर है डिसा के मौसम के बारे में। डिसा के मौसम में आए बदलाव के कारण काले बादल छाए, किसान हुए चिंतित। डिसा के मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक आज सुबह से मौसम फिर बदल गया है। दिल्ली के किसान चिंतित हो गए हैं क्योंकि डिसा जिले में आलू की कटाई का मौसम पूरे जोरों पर है। राज्य मौसम विभाग ने 25 और 27 फरवरी को मौसम की भविष्यवाणी की थी। वहीं मौसम पूर्वानुमानकर्ता अंबालाल ने भी भविष्यवाणी की है कि इन दिनों बनासकांठा समेत कई जिलों में बारिश हो सकती है, जिसके मुताबिक आज सुबह से ही दिशा पंथक में माहौल में बदलाव देखने को मिला। आसमान में काले बादल छाए हुए थे और ठंडी हवा भी चल रही थी, जिससे किसान चिंतित हो गए। सर्दी की विदाई और गर्मी की शुरुआत के साथ ही मावठा जैसा मौसम शुरू हो चुका है। बादल छाए रहने के कारण तापमान में भी बढ़ोतरी हुई है। वहीं आज डिसा में एक ही दिन में तापमान चार दशमलव एक डिग्री बढ़ गया है। न्यूनतम तापमान सोलह दशमलव चार डिग्री दर्ज किया गया है। डिसा में आलू चुनने का सीजन जोरों पर है। अभी भी कई इलाकों में आलू की मात्रा खेतों में पड़ी है। यदि ऐसी स्थिति बनी तो अधिकांश आलू भीगकर काफी हद तक खराब होने की संभावना है। ऐसे में मवठा जैसी स्थिति को लेकर किसान चिंतित हो गए हैं। हरीश ठक्कर की डिसा बनासकांठा से रिपोर्ट।
वधवान सिटी जीआईडीसी क्षेत्र संतोष पार्क से जिला कलेक्टर कार्यालय तक समान सुविधा अधिकार यात्रा निकाली गई। सुरेंद्रनगर संयुक्त नगर पालिका शहर के सभी वार्डों में रहने वाले निवासियों को मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध कराती है, लेकिन अभी भी कुछ वार्डों में मूलभूत सुविधाएं न मिलने की शिकायतें मिल रही हैं। वहीं नगर पालिका के वार्ड क्रमांक छह में अनुसूचित जाति क्षेत्र वडवान जीआईडीसी क्षेत्र में पिछले कई वर्षों से मूलभूत सुविधाएं नहीं मिल पा रही हैं। संतोष पार्क से जिला कलेक्टर कार्यालय तक इसी तरह सुविधा अधिकार मार्च का आयोजन किया गया, जिसमें बड़ी संख्या में स्थानीय निवासी तरह तरह के बैनर और डीजे लिए हुए थे। उन्होंने बाइक रैली भी निकाली और जमकर प्रस्तुति दी। तो आइए जानते हैं सुरेंद्र नगर वडवान संयुक्त नगर पालिका के अध्यक्ष जिग्नाबेन पांड्या ने इस पर क्या कहा।
હા, હું રાજાભાઈ હરિભાઈ પરમાર, સૂર્યનગર સોસાયટી. અહીંયા હું છેલ્લા પચીસ વર્ષથી રહું છું અને પચીસ વર્ષથી અમારા જે કાંઈ ચૂંટાયેલા સભ્યો છે એને કા- અવારનવાર રજૂઆત કરવા છતાં રોડ, રસ્તા અને પાણી માટેની એટલી બધી અમારે અગવડતા પડે છે કે ન પૂછો વાત. અ, પાણીની અંદર ગટરનું પાણી ભરી જાય છે અને પ્રમુખને બોલાવીએ, અહીંયા અમે મિટિંગ કરીએ, ફુલાર કરીએ અને એ વખતે આશ્વાસન આપે બસ બે દિવસમાં ગટર એટલે સામાન્ય વસ્તુ બે દિવસમાં પતી જશે, પણ છતાં એનો પ્રશ્ન હજી નિકાલ આવ્યો નથી. અને રોડ રસ્તા માટે અમે ખાલી માટી નાખવાનું કહીએ છીએ કે અમે પાંચ વર્ષમાં ખાલી તમને અમારે બીજું કંઈ નથી જોતું, માટી નાખીને રસ્તા સારા બનાવો.
आप सुनते हैं वहां के स्थानीय लोगों के इस पर क्या विचार रहे।
આખો દેશ આઝાદીનો અમૃત પર્વ ઉજવી રહ્યું છે અને વિકાસની ગુલબાંગો ફેંકાઈ રહી છે. એના વચ્ચે સુરેન્દ્રનગર શહેર અને એ શહેરનો વોર્ડ નંબર છ વર્ષોથી અહીંયા રોડ, રસ્તા, પાણી, ગટર, પ્રાથમિક શાળા, આંગણવાડી અને આ તમામ પ્રકારની જે પ્રાથમિક સુવિધાઓ મળવી જોઈએ એનો સદંતર અભાવ છે. અહીંયા અનુસૂચિત જાતિ અને માલધારી સમાજના લોકો વસે છે. મને લાગે છે કે આ નગરપાલિકાની માનસિકતા કંઈક જુદા પ્રકારની છે અને પરિણામે આ તમામ પ્રકારની સુવિધાઓથી આ આખો વિસ્તાર વંચિત છે.
अशोक रामी की सुरेंद्र नगर से रिपोर्ट। प्रधानमंत्री मोदी ने सिद्धपुर रेलवे स्टेशन पर फुट ओवरब्रिज का उद्घाटन किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज सिद्धपुर रेलवे स्टेशन पर फुट ओवरब्रिज एफओबी का वर्चुअल उद्घाटन किया। 30 करोड़ रुपए से अधिक की लागत से निर्मित 12 मीटर 40 फीट चौड़े फुट ओवरब्रिज का उद्घाटन करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि ये पुल सिद्धपुर के नागरिकों के लिए आवाजाही को आसान बनाएगा। उन्होंने कहा कि ये पुल शहर के विकास में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। इसके साथ ही प्रधानमंत्री मोदी ने पाँच सौ चौवन रेलवे स्टेशनों के पुनर्विकास की भी आधारशिला रखी। इनमें से छियासठ रेलवे स्टेशन पश्चिम रेलवे के हैं। प्रधानमंत्री ने कहा कि इन स्टेशनों के पुनर्विकास से यात्रियों को बेहतर सुविधाएं मिलेंगी। इस कार्यक्रम में रेल मंत्री, रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष और अन्य गणमान्य व्यक्ति उपस्थित थे। अनिल रामानुज की पाटन सिद्धपुर से रिपोर्ट।
वरना धाम लोक मेले में श्री आई खोडियार शिविर 2500 से अधिक पैदल यात्रियों को लाभ। गुजरात के पाटन जिले के समी तालुका में वराना धाम में इस वर्ष परंपरा के अनुसार भव्य लोक मेले का आयोजन किया गया था। इस मेले में शामिल होने वाले पैदल यात्रियों के लिए राधनपुर समी हाईवे पर श्री आई खोडियार शिविर का भव्य आयोजन किया गया। इस शिविर के तहत 2500 से अधिक पैदल यात्रियों ने सेवा का लाभ उठाया। शिविर में निःशुल्क चिकित्सा सेवाओं से लेकर भोजन प्रसाद और चाय पानी तक की उत्कृष्ट व्यवस्था की गई थी। इसके अलावा कड़के की ठंड में पैदल चल रहे पैदल यात्रियों के लिए स्नान और रात्रि विश्राम की भी उत्तम व्यवस्था की गई थी। ये शिविर वराना जाने वाले ट्रैक्टर्स यात्रियों के लिए समी राधनपुर राजमार्ग पर खोडियार टिम्बर लट्टी और उमिया ट्रेडर्स के मालिक योगेश भाई, नरसिंह भाई पटेल और पंकज भाई पटेल द्वारा आयोजित किया गया था। ये शिविर 25 फरवरी से शुरू हुआ था और 10 मार्च तक चलेगा। अनिल रामानुज की राधनपुर से रिपोर्ट।
વરાણાના ચાલતા મેળામાં પંદર દિવસના મેળામાં લાખોની સંખ્યામાં પગયાત્રિકો જાય છે. તો અમારી પણ ભાવના એવી હતી કે સમિતિ તરફથી જતા પગયાત્રિકોને અમે થોડી સેવા પૂરી પાડીએ. ચા, નાસ્તો, નાહવા માટે સગવડ અને રહેવા માટે સગવડ અને કોઈને દવાની જરૂર હોય તો દવા માટે સગવડ. મા ખોડિયારની કૃપાથી અમે આ બધી સગવડ પાડી છે અને મિત્રોની સર્વેની મહેનતથી અમે આ બધું કરી રહ્યા છીએ. જય ખોડિયારમાં.
सातलपुर के अग्रियाओं का आमरण अनशन, नमक पकाने की अनुमति की मांग। पाटन जिले के सातलपुर में पिछले चार दिनों से एक अनोखा विरोध प्रदर्शन चल रहा है। यहाँ के अग्रिया परिवार न्याय के लिए आमरण अनशन पर बैठे हैं। अग्रिया समुदाय रेगिस्तान में 10 एकड़ क्षेत्र में नमक पकाने की अनुमति की मांग कर रहा है। उनका कहना है कि उनकी रोजी रोटी का साधन है। पिछले चार दिनों से न तो कोई नेता और न ही कोई अधिकारी उनकी फरियाद सुनने आया है। अग्रिया परिवारों ने चेतावनी दी है कि अगर उनकी मांगे नहीं मानी गई तो वे चुनाव का बहिष्कार करेंगे। अनिल रामानुज की पाटन राधनपुर से रिपोर्ट।
સર, અગરિયાની પેલી તો પરિસ્થિતિ ચાર દિવસથી સાહેબ ધરણા ઉપર બેઠા છે. હજી લગી કોઈ તંત્ર કે કોઈ અધિકારી અમને પૂછવા નથી આવ્યું કે તમે શું કરી રહ્યા છો, કેમ બેઠા છો. એના માટે બીજા નંબરમાં કે કચ્છ જિલ્લો, કચ્છ આખું રણ ચાર જિલ્લા સાથે સંકળાયેલું છે સાહેબ. એમાં ત્રણ જિલ્લાને પ્રવેશ આપવામાં આવેલ છે અને સાંતલપુર તાલુકાના નાના અગરિયાને પ્રવેશ આપવામાં નથી આવ્યો. માત્ર ને માત્ર અમે દસ એકર લીજ માંગી છે તમારી જોડે કે દસ એકર અમને રળવા દો રોટલો. એના માટે સાહેબ આ ચાર દિવસથી ધરણા ઉપર બેઠા છે. આથી લગી અમારી કોઈ ખબર કાઢવા નથી આવ્યું, નથી કોઈ તંત્ર પૂછા કર્યું. તો શું તંત્રને તંત્રને અમારી જરૂર નથી? સરકારને અમારી જરૂર નથી? અમને પણ સરકારની જરૂર છે. આવનારી પેઢીમાં, આવનારી લોકસભાની ચૂંટણીમાં.
હું રાઠોડ કિશનભાઈ ધુડાભાઈ, ગામ રાજેસરાથી. રણમાં અમે ખાસા ટાઈમથી મીઠું પકવી રહ્યા છીએ. અમારા બાપ દાદા પણ ત્યાં જ મીઠું પકવી રહ્યા હતા અને અત્યારે સરકાર તરફથી અમને જવા દેતા નથી. રણબંધની માંગ કરી રહ્યા છીએ રહી અને અમને ધરવા દેતા નથી, બરોબર.
मोरवा हडफ के शासकीय कला एवं विज्ञान महाविद्यालय का पांचवा वार्षिक महोत्सव भव्यता पूर्वक मनाया गया। पंचमहाल के मोरवा हडफ में स्थित शासकीय कला एवं विज्ञान महाविद्यालय ने अपना पांचवा वार्षिक महोत्सव भव्यता पूर्वक मनाया। मुख्य अतिथि के रूप में मोरवा हडफ विधायक निमिषा बेन सुथार उपस्थित थी। प्राचार्य डॉक्टर के जी छाया ने वर्ष भर में महाविद्यालय की गतिविधियों एवं विकास की जानकारी दी। उन्होंने बताया कि 2015 में शुरू हुए इस कॉलेज को पिछले तीन वर्षों में सभी भौतिक सुविधाओं और आईटी संबंधी सुविधाओं से सुसज्जित सरकारी कॉलेज बना दिया गया है। विधायक निमिषा बेन ने सभी छात्रों को प्रोत्साहित किया और जो भी मदद हो सके करने की इच्छा जताई। उन्होंने कॉलेज में छात्राओं के जुनून को देखते हुए यहाँ की लड़कियों से शिक्षित होकर समाज का उत्थान करने की अपील की। कार्यक्रम में विभिन्न गतिविधियों में भाग लेने वाले विद्यार्थियों को पुरस्कार एवं प्रमाण पत्र भी वितरित किए गए। पंचमहाल से आफ्ताब शेख की रिपोर्ट। भाभर में दो पक्षों के बीच टकराव, पुलिस ने दर्ज की शिकायत। गुजरात के भाभर तालुका के गोसन गाँव में मंदिर की प्रतिष्ठा के बाद दो पक्षों के बीच टकराव हुआ है। एक पक्ष का आरोप है कि दूसरे पक्ष ने उन पर हमला किया। हमले में कई लोग घायल हो गए हैं। पुलिस ने दोनों पक्षों की शिकायत दर्ज कर ली है और मामले की जाँच कर रही है। पहले पक्ष की शिकायत के अनुसार सरपंच और उनके परिवार के सदस्यों पर दूसरे पक्ष ने हमला किया। दूसरे पक्ष का आरोप है कि पहले पक्ष ने उन्हें धमकाया और उन पर पथराव किया। पुलिस दोनों पक्षों के बयान दर्ज कर रही है और सबूत इकट्ठा कर रही है। ये घटना क्षेत्र में तनाव का कारण बन गई है। पुलिस ने लोगों से शांति बनाए रखने की अपील की है। सुनील भाई गोकलानी की भाभर बनासकांठा से रिपोर्ट। आज की आखिरी खबर, प्रधानमंत्री मोदी ने लखतर और ढाकी रोड रेलवे अंडरब्रिज का उद्घाटन किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज लखतर और लीलापुर में दो रेलवे अंडरब्रिज का वर्चुअल उद्घाटन किया। लखतर का अंडरब्रिज 20 नंबर का है और यह लीलापुर से ढाकी रोड को जोड़ता है। लीलापुर का अंडरब्रिज डेढ़ साल पहले बनकर तैयार हो गया था, लेकिन इसका उद्घाटन अब हुआ है। इन अंडरब्रिजों के निर्माण से लोगों को आवागमन में सुविधा होगी और रेलवे ट्रैक पार करते समय सुरक्षा भी बढ़ेगी। इन अंडरब्रिजों का निर्माण अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत किया गया है। इस योजना के तहत देश भर में 500 से ज्यादा रेलवे स्टेशनों का पुनर्विकास किया जा रहा है और 1500 रोड ओवरब्रिज और अंडरपास का भी निर्माण किया जा रहा है। प्रधानमंत्री ने कहा कि अंडरब्रिज देश के विकास में महत्वपूर्ण योगदान देंगे। उन्होंने कहा कि सरकार देश भर में रेलवे बुनियादी ढांचे को मजबूत बनाने के लिए प्रतिबद्ध है। धर्मेंद्र सिंह झाला की लखतर से रिपोर्ट।
અને શ્રીમતી દર્શનાબેન જરદોશ આમની પ્રેરક ઉપસ્થિતિમાં આજે ભારતભરના પાંચથી આ દેશનું સુકાન આદરણીય શ્રી નરેન્દ્રભાઈ મોદી સાહેબે સંભાળ્યું છે.
ત્યારથી સતત વિકસિત ભારત તરફની જે પરિકલ્પના છે મોદી સાહેબની, એ તરફ આપણો દેશ ગતિ કરી રહ્યો છે. વિકસિત ભારતની પરિકલ્પના એટલે શું? કે નાનામાં નાના માણસને કોઈ પણ એના કામમાં ક્યાંય અડચણ હોય તો એ અડચણ દૂર કરવી. આજે અંડરપાસ થયો, આપણે બધા જ જાણીએ છીએ, જે મોટા વડીલો અહીં બેઠા છે એ બધાને ખબર હોય કે આ રેલવે સ્ટેશન આપણે રેલની કનેક્ટિવિટી એટલી બધી વધી છે.
तो ये थी गुजरात की आज की कुछ खास सुर्खियां। हम एक बार फिर आएंगे गुजरात की और कुछ खास खबरों के साथ। तब तक के लिए देखते रहें Z10 News. धन्यवाद।